इस वर्ष चातुर्मास 29 जून से प्रारंभ होकर और 29 नवंबर तक है। बीच में पुरुषोत्तम मास यानी अधिक मास पड़ रहा है, इसलिए जो चातुर्मास है वो 4 महीने का है। चातुर्मास में जो है पूजा पाठ का, विधि विधान का बहुत अधिक महत्व हो जाता है। उसका एक कारण ये है कि चातुर्मास के काल में क्या है कि जो सूर्य की किरणें और हवा है वो पृथ्वी तक पूरी तरह नहीं पहुंच पाती है, तो विविध तरह के जीव जंतु और रोग जो है ना वो पृथ्वी पर फैलते हैं। तो इसका और आप बहुत अधिक आलस का अनुभव होता है। तो इस तमोगुण की प्रधानता को कम करने के लिए हमें सात्विकता यानी कि सत्वगुण बढ़ाने की बहुत अधिक आवश्यकता होती है। जब हम सात्विक तरीके से रहेंगे, अपना खान पान ठीक रखेंगे, व्रत करेंगे, विधि विधान से पूजा करेंगे, तो हमारी जो है ना स्वास्थ्य ठीक रहेगा। स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो जो हमारे आगे के कार्य हैं, हमें जब तक हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं तो हम आगे के कार्य जो है ना वो बहुत अच्छी तरह नहीं कर सकते। चातुर्मास जो है विष्णु भगवान और महालक्ष्मी को समर्पित है। अगर आप इन 4 महीने में कुछ नियम लेते हैं और भगवान की आराधना करते हैं और खाने का कुछ नियम लेते हैं, सुबह जल्दी उठने का, सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ के पूजा करने का नियम लेते हैं, तो विष्णु बाबा भगवान और महालक्ष्मी की कृपा आप निश्चित मानिए आपके और आपके परिवार के ऊपर हमेशा बनी रहेगी। इसके लिए कैसे विधि विधान से पूजा करनी है, आप श्री तंत्रात्मक श्री सूक्तम अगर आप अपने मोबाइल पर सर्च करेंगे यूट्यूब पर तो आपको मिल जाएगा तंत्रात्मक देवी सूक्तम। उसको आपको रोज सुबह उठ के, सुबह 4 बजे उठ के उसको कैसे उसकी पूजा करनी है, आप एक श्री यंत्र लीजिए और एक कटोरी में श्री यंत्र को रखकर और सिंदूर से उसको पूरा ढक दीजिए और उसके बाद एक तरफ घी का दीपक जलाइए और एक तरफ तेल का दीपक जलाइए। उसके बाद में उसको चारों तरफ से उसको फूल से सजाइए और उसमें आप एक सूक्त का पाठ करते जाइए और उसके बाद एक फूल उसके ऊपर चढ़ाते जाइए। ऐसे करके आप सारे सूक्तों का पाठ करिए और पूरे चातुर्मास में करिए। पूरे चातुर्मास में नहीं कर सकते हैं तो कार्तिक मास में करिए। अगर कार्तिक मास में भी नहीं कर सकते हैं तो अभी 15 दिन सावन के जो 3-4 तारीख से शुरू होके फिर 15 दिन है, फिर उसके एक महीने बाद फिर 15 दिन श्रावण मास के उस महीने में करिए।